Hello everyone, आज इस वीडियो में बात करेंगे transport number के बारे में। तो transport number क्या होता है और कैसे इसको हम कैलकुलेट कर सकते हैं, ये हम देखने वाले हैं आज इस वीडियो में। सो, बात करते हैं transport number. Transport number, transport number को हम transference number भी कहते हैं। Transference number भी इसको कहा जाता है। सो, क्या होता है transport number, पहले हम उसके बारे में बात करेंगे, फिर आगे हम डिटेल में चलेंगे। सो, क्या करते हैं कि जब हम इलेक्ट्रोलिसिस करते हैं, जब हम किसी इलेक्ट्रोलाइट को किसी एक वेसल में डाल के दो मेटल की रोड उसमें डिप करते हैं और उनको बैटरी के साथ कनेक्ट करते हैं, तो उस इलेक्ट्रोलाइट की वहां पे इलेक्ट्रोलिसिस होती है। तो और ड्यूरिंग इलेक्ट्रोलिसिस हम क्या देखते हैं, हम क्या देखते हैं कि क्या होता है कि जो नेगेटिव आयंस हैं और पॉजिटिव आयंस हैं वो मूव करते हैं toward their respective electrodes, means oppositely charge electrodes की तरफ वो मूव करते हैं। तो ये हमारा एक सिस्टम है जिसमें हमने एक बीकर ले लिया और बीकर में हमने दो मेटल की रोड डाल दी और उनको हमने बैटरी के पॉजिटिव और नेगेटिव टर्मिनल के साथ कनेक्ट कर दिया और इसमें हमारे पास क्या है, एक इलेक्ट्रोलाइट है। ठीक है, अब हमने इस इलेक्ट्रोलाइट की क्या करनी है, इलेक्ट्रोलिसिस करनी है। क्या करनी है, इलेक्ट्रोलिसिस करनी है। तो मान लेते हैं कि इसमें हमारे पास जो इलेक्ट्रोलाइट है वो ए बी टाइप का इलेक्ट्रोलाइट है। सो ए बी टाइप का जो इलेक्ट्रोलाइट है वो क्या कर रहा है, आयोनाइज कर रहा है और A positive and B negative ion की फॉर्मेशन कर रहा है। ठीक है, सो अब इसमें ए पॉजिटिव आयंस और बी नेगेटिव आयंस हैं और जैसे ही हमने बैटरी ऑन की, ठीक है, ड्यूरिंग इलेक्ट्रोलिसिस क्या होगा, negative ions will move toward the positive electrode and positive ion will move toward the negative electrode. Means जो एनायंस हैं they will move toward the anode and the cations will move toward the cathode. ठीक है, और जब मूवमेंट होती है तो उस सोल्यूशन में भी हम कह सकते हैं कि करंट होता है। ठीक है, तो मींस वो सोल्यूशन भी क्या होता है, कंडक्टिंग होता है। क्लियर? सो जब सोल्यूशन कंडक्टिंग है तो मींस उसमें जो करंट है वो करंट कैसे फ्लो कर रहा है। सो, जब आयंस मूव करते हैं तो करंट फ्लो करता है। तो मींस इसमें जो चार्ज पार्टिकल्स हैं, कैटायंस और एनायंस हैं, they are carrying the current. ठीक है ना, तो जब कोई कैटायन मूव कर रहा है तो मींस करंट भी मूव कर रहा है, और जैसे ही कोई एनायन मूव कर रहा है मींस अगेन करंट मूव कर रहा है। That is why solution is becoming a conducting solution. ठीक है, when the ions move toward the respective electrodes means the solution is conducting. Clear? Because the current carriers in this solution are the ions, positive and the negative ions, cations and the anions. Clear? अब किस आयन के ऊपर कितना करंट होगा वो कैसे पता चलेगा हमें? तो इसमें यह देखा गया है कि अगर किसी आयन की स्पीड ज्यादा है तो मींस वो ज्यादा करंट कैरी कर रहा है। Means the current carried by ion is directly proportional to the their speed. ठीक है, सपोज अगर हम बात करते हैं कि करंट कैरिड बाय कैटायन कितना होगा, that will be directly proportional to the speed of the cation. Similarly अगर हम बात कर रहे हैं current carried, carried by the anion, वो कितना होगा, that will be directly proportional to the speed of the anion. ठीक है, so speed of cation and speed of anion क्या बताएँगे हमें, उनकी कितनी करंट कैरिंग कैपेसिटी है, मींस कितना करंट वो कैरी कर रहे हैं। क्लियर? सो अगर हायर द स्पीड है किसी कैटायन की तो उसकी, अ, क्या कह सकते हैं हम भी करंट भी ज्यादा वो कैरी कर रहा है। क्लियर? सो अब जो टोटल करंट है वो कौन कैरी कर रहा है, दोनों आयंस कैरी कर रहे हैं। ठीक है, दोनों आयंस कैरी कर रहे हैं। अगर हम किसी एक पर्टिकुलर, अ, आयन के ऊपर कितना करंट है, ठीक है, उसका अगर हम फ्रैक्शन ले लें, means fraction of current carried by a particular ion, वो हम कैसे निकालेंगे? So we can say that the current carried by, let it be cation, ठीक है, करंट कैरिड बाय कैटायन, और अगर हम डिवाइड कर दें उसको किसके साथ, the total current carried by the all the ions, total current carried by all ions. ठीक है, दोनों कैटायंस और एनायंस के ऊपर कितना करंट है वो टोटल करंट हो गया, और कितना करंट कैटायंस ने कैरी किया हुआ है उसकी अगर हम फ्रैक्शन ले लेते हैं तो इसको बोलते हैं हम transport number, उसको बोलते हैं हम transport number. ठीक है, so what is transport number? It is the fraction of current carried by the a particular ion. ठीक है, वो कैटायन भी हो सकता है, वो एनायन भी हो सकता है। अब क्योंकि हम यहाँ पे fraction of current carried by किसका ले रहे हैं, कैटायन का ले रहे हैं, तो that is the transport number of cation. ठीक है, तो इसको बोलेंगे हम transport number of cation, transport number of cations. ठीक है, अब इसको हम थोड़ा सा और डिटेल में समझते हैं कि कैसे हम इसको, अ, फर्दर जो है बहुत अच्छे से एक्सप्लेन कर पाएँगे, हमारे पास क्या एक्सप्रेशन आएगा वो हम देखते हैं इसमें। ठीक है, सो अगर, अगर मान लेते हैं कि यूसी क्या है, it is the speed of the cation, क्योंकि हमने क्या बात की है कि current carried by a particular ion is directly proportional to its speed, so हमें यहाँ पे उनकी स्पीड को भी यहाँ पे, अ, एक्सप्रेशन में लेना होगा। ठीक है, so what is, uh, UC, it is the speed of cation, speed of cation, and what is UA? U is the speed of anions, speed of anions. Then what we can say that the current carried by cation will be directly proportional to the speed of cation. ठीक है, so we can say the current carried by cations, it will be directly proportional to the speed of the cation. ठीक है, और we can say, और we can say it is equal to K UC. What is K? K is nothing, it is a proportionality constant. ठीक है, similarly the current carried by anions वो किसके बराबर होगा? That will be also directly proportional to the UA, means it is equal to K UA. ठीक है, so current carried by cation is equal to K UC and current carried by anion is K UA. ठीक है, सो K क्या है हमारे पास? प्रोपोर्शनलिटी कांस्टेंट है। Clear? So what is the current carried by the all the ions? Total current कह सकते हैं इसको, total current carried by all the ions वो क्या हो जाएगा? The current carried by cations plus current carried by anions, means sum of the current carried by cations and the anions. ठीक है, so that will be equal to K UC plus K UA, और we can write the K UC plus UA. Clear? Now what is the transport number of cation? Transport number of cation वो क्या होगा? Transport number of cations, it will be the current carried by current carried by cations upon the total current carried by all the ions, total current carried by all the ions. ठीक है, so what is current carried by cation? That is K UC, and what is the total current carried by all the ions? That is K UC plus UA. So यहां से K cancel हो गया, so that is equal to UC upon UC plus UA. So it is simple that the transport, uh, number of cation, so I will write it as a U, uh, T plus, ठीक है, so that is equal to UC upon UC plus UA. इसको हम T plus भी लिख सकते हैं और we can write the TC, the transport number of cation. Clear? So what is TC? TC is UC upon UC plus UA. ठीक है, तो ये हमारा एक रिलेशन आ गया TC का। Similarly we can write for the, we can write for the transport number of anions. ठीक है, so what is the transport number of anion? That will be UA upon UC plus UA. ठीक है, so this is the transport number of anions and transport number of cations क्या था? That was UC upon UC plus UA. ठीक है, सो अब हम क्या करते हैं, TC और TA की हम रेशियो लेते हैं। ठीक है, so what will be the ratio of TC upon TA? That will be equal to UC upon UC plus UA, into reverse हो जाएगा, अगर हम नीचे डिवाइड करेंगे U A upon U C plus U A, तो वो क्या हो जाएगा, that is U C plus U A upon U A, ठीक है। तो यहां से you C plus U A और U C plus U A cancel हो जाएगा, so we will have U C upon U A, ठीक है। The ratio of transport number of cations to the anions will be the equal to ratio of, uh, speed of the cation to the speed of anion. Clear? So we have the TC upon TA is equal to UC upon UA. Okay, so we have a, another relation, that is the ratio of transport number of ions will be equal to the ratio of their speeds. Clear? अब ये तो होगी बात, इन दोनों को हमने डिवाइड किया। अब हम बात करें दोनों को ऐड करते हैं, दोनों को ऐड करते हैं। Now taking the addition, now adding TC and TA, ठीक है, जब हम इनको ऐड करेंगे so it will be TC plus TA, it will be equal to क्या आ जाएगा, UC upon UC plus UA plus UA upon UC plus UA, ठीक है। अब नीचे वाली टर्म का डिनोमिनेटर हम क्या लेंगे, एलसीएम, ठीक है। जब एलसीएम लेंगे तो वो क्या आ जाएगा, that will be UC plus UA, ठीक है। तो अब जब हम आगे इसको सॉल्व करते हैं तो हमारे पास ऊपर क्या आ जाएगा, again UC plus UA, because हमारे पास जो बॉटम में वो, अ, टर्म है वो सेम है, तो ऊपर वाली टर्म ऐसा आ जाएगी यूसी प्लस यूए। तो ऊपर भी यूसी प्लस यूए है, नीचे भी क्या UC plus UA, that is equal to 1। तो means we can say that the sum of the transport number of cations and anions is always equal to 1। तो इसका मतलब क्या है कि अगर हम किसी कैटायन का transport number कैलकुलेट कर लेते हैं, डिटरमिन कर लेते हैं, तो हमें एनायन का इजीली हम कैलकुलेट कर सकते हैं, ठीक है। So if we have the transport number of cations, so transport number of anions can easily be calculated if we subtract the transport number of cations from 1, ठीक है। So it will be equal to this. Clear? अब इसको हम थोड़ा सा और मॉडिफाई करते हैं इक्वेशन को, और सिंप्लीफाई करके लेके जाते हैं। सो, हमारे पास अब क्या रिलेशन है, मैं फिर से लिख रहा हूं, that is T C is equal to U C upon U C plus U A, ठीक है। And we have the T A which is equal to U A upon U C plus U A, ठीक है जी। Now if I divide numerator and denominator with U A, ठीक है, if I divide the numerator and the denominator with UA, so I will have the TC is equal to UC upon UA upon UC plus UA upon UA, ठीक है। Similarly TA will be equal to UA upon UA upon UC plus UA upon UA. Now Now put UC upon UA is equal to small r, ठीक है। अगर हम UC upon UA को स्मॉल r पुट कर देते हैं, so we will have, we will have the TC which is equal to R upon UC upon UA क्या आ जाएगा, अगेन R, और UA upon UA क्या आ जाएगा हमारे पास 1, ठीक है। So we will have R plus 1, और we can say the TC is equal to R upon 1 plus R, कोई फर्क नहीं है इसमें, so that will be R upon 1 plus R. Similarly if I talk about the TA, तो TA will be equal to UA upon U पे तो क्या आ जाएगा, 1 आ जाएगा, and UC upon UA क्या आ जाएगा हमारे पास, R, UA upon UA क्या आ जाएगा, 1, ठीक है। और we can write the TA is equal to 1 upon 1 plus R, ठीक है। तो हम इनको इस तरीके से भी कैलकुलेट कर सकते हैं। Means if we have the ratio of the speed of cation and anion, ठीक है, sometimes we have been given that the, uh, the ratio of, uh, their speed as something value, ठीक है, we have some values, so we can directly put the value of that ratio, so we can easily calculate the transport number of cations और anions. Clear? तो ये था हमारा आज का टॉपिक जिसमें हमने transport number डिटरमिन करना सीखा है अभी कैसे हम इसको इजीली कैलकुलेट कर सकते हैं और ये किसके ऊपर डिपेंड कर रहा है। तो what is transport number of any ion? The transport number of any ion is the fraction of the current carried by that particular ion, ठीक है। So what is the fraction? Means the current carried by that particular ion and the total current carried by the all the ions, ठीक है। और जब आयंस मूव करते हैं during electrolysis toward the respective electrodes, तो जिस स्पीड से वो मूव करेंगे उतना ज्यादा वो करंट कैरी करेंगे, ठीक है। बिकॉज जो, अ, कंडक्शन होती है किसी भी इलेक्ट्रोलाइट की, that is because of the movement of ions, ठीक है। जितना फास्टली वो आयंस मूव करते हैं उतना स्ट्रांगली वो, अ, इलेक्ट्रोलाइट जो वो कंडक्ट करता है, ठीक है, बिकॉज उसमें उतना ज्यादा करंट फ्लो करता है। क्लियर है? तो अगर आयंस की स्पीड स्लो है तो मींस उसमें करंट भी बहुत कम है, that's why they are moving slowly, ठीक है। तो वहां पे हम कह सकते हैं उनका transport number भी क्या कम है, ठीक है। सो इसी transport number को, इसी transport number को हम hittorf's number भी कहते हैं, ठीक है। hittorf's number भी कहा जाता है इसे, hittorf's number, ठीक है। तो इसके तीन नाम हो गए, पहला transport number, दूसरा transference number, third is the hittorf's number. Because ये सब कुछ हमें कहां से मिल रहा है, हिटॉफ मेथड से ही मिल रहा है, हिटॉफ रूल से ही मिल रहा है। क्लियर है? सो नेक्स्ट चलते हैं, आगे बात करेंगे नेक्स्ट वीडियो में हम एक्सपेरिमेंटली कैसे डिटरमिन कर सकते हैं transport number को, कौन-कौन से मेथड्स हैं, ठीक है, जिनसे हम transport number को इजीली कैलकुलेट कर सकते हैं, डिटरमिन कर सकते हैं। ओके, सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।